सेवा में सेवा में होश होता है जोश नहीं यह जहां नारे लगाने वहीं लगाने चाहिए यह काम नारोखा नहीं है यह काम करना पड़ता है मेरे बोलने पर आप तालिया बेजा रहे लेकिन यह लोग कर रहे है यह कर रहे है इसलिए मैं बोल पा रहा हूँ अधर्णिय अर्जुन मुंडा जी अधर्णिय कपिल खन्ना जी उपस्थित आज जिनके कारण हम यहां परिकत्रित है ऐसे सभी श्रद्धय सेवावीर पुझ्य संत चरण उपस्थित नागरिक सर्जन माता भगीनी जैसा मैंने कहा उन्होंने कहा कि मैं मार्गदर्शन उगर करने वाला हूँ यहां मेरे मार्गदर्शन की आवश्यक्ता नहीं है कौन से रास्ते पर चलना चाहिए तो करने वाले इतने सारे लोग हमारे सामने हैं उनका उधारन हमारे सामने हैं तो रास्ता केबल दिखनी रहा है रास्ता दिखाने वाले तो बहुत होते हैं लेकिन लोगों की भलाई का काम अपना स्वार्थ छोड़ कर करने का काम उसका रास्ता हमेशा कठिन होता है कंटका कीरण होता है उस रास्ते को बताने वाले महापुरुष हमारे यहां उनकी तो मालिका है दुनिया के किसी देश में सारे देश मिला कर जितने महापुरुष अब तक होंगे उतने हमारे देश में गतव दो सो वर्षों में हो गए और एक-एक का जीवन सरवांगीन जीवन की राह उजागर करता है हमारे आखों के सामने लेकिन राह उजागर जब होती है तो उसके काटे कंकड भी दिखते है क्योंकि उमारे का कंड़ा का करना होता ही है तो फिर हमारे जैसे लोग हिंमत नहीं करते है। उनकी पुजा, जयन्ती, पुन्यति थी, जय जय कार ये सब करींगे। जैसे अभी जय श्रीराम हम कहते हैं बड़े जोर से कहना भी चाहिए क्यों बुरी बात नहीं है लेकिन श्री गया होना भी चाहिए कि लेकिन हम सोचते हैं कि वो तो भगवान थे अरे भाई भरज जैसे भाई पर प्रेम करना श्री गया ही करें हम तो नहीं कर सकते हैं ये सामानिय वक्ति की पर्तिक्रिया रहती है इसलिए उनके तेज में उजागर हुई राह पर चलने की हिम्मत देने वाले ये लोग होते हैं, जो हमारे जैसी होते हैं दिखने में, लोगों में वो अलवकिक नहीं बनते, किसी प्रकार की अपेक्षा नहीं रखते, अपना काम करते हैं, चुपचाप करते हैं। स्वामी विवेकानंद ने एक बार कहा, किसी अपने मित्र को या शिश्य को, कि रे तुमारे येशु, बुद्ध और कृष्णक से हजार गुना अधिक तेजस्वी लोग इस दुनिया में आये, चुपचाप अपना काम करके चले गए, किसी को ख़बर नहीं लगी। ऐसे गुप्त योगी होते हैं, ऐसे गुप्त योगियों को ढूण ढूण के आपके सामने लाने वाले इश्वर संता फाउंडेशन का वास्तों में अभिनंदन हैं, रिदय से अभिनंदन हैं, क्योंकि आज हमको चलने की ज़रूरत है, पच्चत्तर वर्ष का उल्लिग हुआ, इन पच्चत्तर वर्षों में जितना चलना चाहिए था, आगे बढ़ना चाहिए था, उतना हम नहीं बढ़े, बढ़ जाएंगे, वो कोई चिंता की बात नहीं है, लेकिन वहां तक देश को ले जाने का जो रास्ता है, उस पर चलेंगे तो, चलेंगे ही नहीं, चलें नहीं, इसलिए नहीं बढ़े, वो एक सुभाशित है, योजनानाम सहस्रो भी, शनईर गच्छेत पिपी लिखा, सहस्र योजन, सहस्र योजन भी छोटी चीटी, अपने पहरों से धिरे धिरे चलके निकल जाती है, एक गाउं से दूसरे गाउं जाती है चीटी है, तो वे इद्ञानिक सकते है, जीवशास्त्र का अध्यान करनों वालों को मालूम है, माइगरेशन होता है उनका, दूर दूर तक होता है, छोटे कदम भरते भरते, देर सब हैर पहुँच जाती है, और फिर कहा है कि, अगच्छन वैनते योपी, पदमेकम नगच्छती, अगर जाएगा नहीं, उडएगा नहीं, तो गुरूड होतो भी, एक कदम भी आगे नहीं जा सकता, ताकत तो उसकी है, पूरे आश्मान को आलोडन करने की, पर उन्तु करेगा नहीं तो कैसे होगा, है, उदारनों के प्रकाश में उस रास्ते पर कदम से कदम मिला कर चलने की हिम्मत, जगाने वाले आज के ये जो सारे हमारे उत्सों मूर्ती है, उनको मैं विनम्र प्रणाम करता हूँ, और उनकी अनुमती से, क्योंकि आपने मुझे यहां खड़ा किया है, काम दिया है, से इसलिए मैं कुछ बाते आपके सामने रखता हूँ, आज के कारकम से ही संबन्धित है, स्वर्गिये श्री खैराती लाल जी शर्मा ने अपने परिवार पर अपने स्वयम की कृती से, और अपने बहुत स्नेहमे परामर्ष से, जो प्रभाव डाला, जो लीक बनाई, उस पर उस परिवार की आज की प्रिड़ी भी चल रही है, यह बात हमारे जहन में आ गई, भारत की नई प्रिड़ी का क्या होगा, ऐसी चिन्ता बहुत बुजुर्ग करते हैं, लेकिन वो चिन्ता करने का कारण नहीं, वो कैसे होंगे, क्या होंगे, यह सब बुजुर्गों के हाथ में है, और बाकी कुछ भी हो, परिस्थिती में कई प्रकार के प्रभाव है, अच्छे भी है, खराब भी है, जीवन का तरीका जो है, वो कुछ बाते अच्छा करता है, कुछ बाते खराब करता है, यह हो तो भी, अगर अपने परिवार को हमने ठीक से समाल लिया, किवल आर्थिक दुष्टी से नहीं, परिवार का वातावरण हमने ठीक रखा, अपने आचरन से, अपने घर के सब लोगों के साथ, आत्मी या समवात के आधार पर, उनको सिखाते समझाते चले गए, तो देश की कोई भी पीड़ी कभी भी भटक नहीं सकती, और मेरा तो अनुभवा है, आज की युवापिड़ी में इतना बल है, कि इसके अभाव में भी थोड़ा देर से सही, लेकिन वो अपना सही रास्ता डून लेते हैं, और देश की सिवा में भी लग जाते हैं, पहली तो इस कारिकम से ले जाने की बात हमारे लिए ये हैं, दूसरा, कई बार लोग कहते हैं, कि हम तो बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन हमको कुछ चाहिए, तब कर सकेंगे ना, तो अनन्तवासी, रामसुक्दाजी महाराज एक बार मुंबई में आये थे, चुनाओ का समय था उसमय, तो एक सज्जन गए, और उनको कहा कि आपके परिचय बहुत है, और मैं समाज की सेवा करना चाहता हूँ, सेवा के लिए अगर मुझे टिकेट मिला और मैं चुन के आ गया, तो सेवा करना आसान होगा, बात तो सही है, आसान तो ही सकता है, और इसलिए उन्होंने कहा कि मुझे एक आथारिटी मिलेगी, साधन भी मिलेंगे, तो मैं अधिक सेवा कर सुकोंगा, आप थोड़ा फोन क करके बोल दीजीए, तो राम सुक्दाजी महराजी मिला जिया चुन के आने से फायदा क्या होगा यही ना, कि तुमको अधिकार मिलेगा, और तुमको साधन भी मिलेगा, तो मैं लिए कोई बात नहीं, मैं तुमको अधिकार दे देता हूं, लिखे देता हों, कि सेवा करने का अधिकार मेरे तरफ से इनको प्राप्तो भुआ है। पूरे देश में तुम कहीं भी सेवा करो, तुमको कोई कठिना ही नहीं आएगी। और जितना खरचा होगा सेवा में, मेरे से लेलाना मैं देते रहो कुगा। तुमको कभी धनका अभाउनी होगा। मैं फोन नहीं करता, इतना करो तुम मैं ने दिया लिख के देता हूं, तुम करो सेवा. तो सजन वापस नहीं आय उनको मिलने के लिए. सेवा ऐसे होती ही नही this. सेवा तो मनुष्य की, मनुष्यता का… एक स्वाभाविक अविश्कार है. स्वाभाविक अभिविक्ति है मनुष्य सेवा के कारण ही मनुष्य माना जाता है मनुष्य में समयदना होती है पशों में नहीं होती आप पशों को देखो भुख लगती है तो खाते हैं समयदना नहीं होती इसलिए चिंता भी नहीं होती कोई बैल घास खाता है और कल के लिए गठर भान के ले जाता है ऐसा आपने सुना है क्या ऐसा कभी होता नहीं उसका पेट भर गया घास बची है तो भी लेनी जाएगा दूसरा कोई उस घास को खाता है खाने जो उसको क्या चिंता है जब तक उसकी भूख है तब तक किसी को खाने नहीं देगा स्वयम खाएगा लेकिन मनुष्य का ऐसा नहीं है मनुष्य में विचार है बुद्धी है और बुद्धी को बुद्धी भी हो सकती है सुबुद्धी भी हो सकती है बुद्धी होना एक बात है बुद्धी को उचित दिशा मिलना दूसरी बात है और इसलिए मनुष्य के मन की सम्वेदना को उसने सुना तो वो नर से नारायन बन जाता है मनुष्य ने अगर मन के अहंकार को चुना तो वो नर का नराधम हो जाला है और इसलिए अपने आपर ये कहा गया है कि आहार निद्रा भय मैथु नंच, सामान्य मेतत पशुभिर नराणा। Biological animal मनुष्य भी है, इसलिए biology में living thing के जितने function है उतने सब मनुष्य करता है। वो छोड़ी ही ने सकता, उसको करना ही पड़ता है। भूख लगती है तो खाना ही पड़ता है, कोई भी हो, पहुचे होए महात्माओं को भी कुछ तो आहार प्राप्त करना पड़ता है। हम सामान्य मनुष्य ये भवतिक अन्न से प्राप्त करते हैं, वो सीधा वैशुविक उर्जा को प्राप्त करते हैं। लेकिन बिना उर्जा के कोई काम नहीं चलता, उर्जा के सुरोंतो का उप्योग मनुष्य अपने आहार के लिए करता ही है। ऐसे सारी बाते मनुष्य को करने पड़ते हैं। परंदु कहा है कि धर्मो ही तेशाम अधिको विशेशो, धर्मो विहीन पशुभिस समाहना। मनुष्य की विशेषता क्या है? उसके पाइस धर्म है। उह ही उसकी विशेषता है। उसके कारणम हो मनुष्य है। अब ये धर्म बड़ी बड़ा कठीन चब्द है, समझ में निया था, लोग धर्म कहने के बाद एक इदम पूजा देखने लगते हैं, तो पूजा तो सब धर्मों में एक छोटा आंग है, यहां जो धर्म कहा है, वो जिसको आज मानो धर्म कहते हैं, यह हिंदु धर्म कहते है उसको कहा गया है, यानि हिंदु स्थान से निकले, सभी, सभी धर्म, क्योंकि वो यह नहीं कहते हैं कि इसकी पूजा करो, उसकी पूजा करो, उसके प्रवर तक उन पंठ संपरदायों के दर्मों के, वो कहते हैं कि मैंने ऐसा किया, मुझे मिला, तुम मेरे रास्ते चलो, इसा कोई नहीं कहते हैं. क्योंकि पूजा एक छोटा आंग ए, अस्तो में धर्म क्या है, तो अपने यहाँ भागोष्रिमत भागवत में कहा है, कि धर्म के चार पेर है, एक है सत्य, सत्य धर्म तब ही आता है, जब सभ में एक एक तत्व है, अब वो तत्व जड़ है कि चे यह विवात का विशे है, दर्शनों का विशे है, यहां तक सब एक है, विश्व की एकता, अस्तित्व की एकता, यह भारत से जो विचार निकले उन सब को मान गया है, वो एकता कैसी है, उसका सुरूप क्या है, उसको पाना कैसी है, इसके बारे हम सब के मतवेद है, लेकिन अ कही से भी चलो, तुम वही पहुंचते हो, कही से भी कुछ करो, तुम उसी को भचते हो। और इसलिए वो तुमारा रास्ता तुम चुनलो, उस सत्य को तुम देखो, और तुमको जैसे दिखता तुम बोलो। यह तुम्हारे लिए है लेकिन दूसरे को ऐसा ही दिखता है इसका आगरमत करो दूसरे का अपना रास्ता है उसका अपना दर्शन है उसने अपना देखा, चलो जगडा मत करो, यह सत्य है उसका अनुसंधान करो क्योंकि सत्य में सारा सुख मिलेगा कभी न जाने वाला सुख मिलेगा दूसरा सुख का रास्ता नहीं है भहतिक सुखों के पीछे ज़्यादा भागोगे तो गड़े में जाओगे वो सुख पाना है इसलिए रखना है शरीर को उतनी आराधना करो केवल अध्यात्म के पीछे जाओगे तो भी गड़े में जाओगे अध्यात्म का साधाने शरीर मंद बुद्धी उसको ठीक रखने के लिए जितना है उतना उपवोग का वरण करना बाकी सहियम से काम लेना और सत्य का प्रनजान करना लेकिन उस सत्य बड़ा कठोर भी है क्योंकि उस सत्य को जब देखते है तो ये दिखता है सब को कि वही मूल है दूसरा कुछ नहीं है अभी साइन्टिस्ट को भी किसी भी साइन्टिस्ट को पूछिए कि ये मनुष्य, ये बेंच, ये आप लोग बैठे ये मैं बोल रहा हूँ, बाहर कारे खडी है, गाय बैल घूम रहे दियातों में इदुरदर ये सब, वो कहता है सब इलेक्ट्रोंस, प्रोट्रोंस, न्यूट्रोंस उसके अंदर और एकदम क्वार्क्स और क्वासाज तक के कण है, कणों का क्यल है साब तो बस कुछ है नहीं, कुछ जाता नहीं, law of conservation of mass, E is equal to mc square, वगरे वगरे सारी बाद है, यानि कुछ समाप्त नहीं होता, जो है सो है, वो कम नहीं होता, ज्यादा नहीं होता, अब ये इतना कठोरे, इसका मतलब क्या होता, आप जानते हैं हमारे यां भी ऐसी ही कहा है, कि सब कुछ ब्रह्मा है, और वो शाष्वत है, और ये हम लोग जो है, ऐसे उपस्ते हैं और जाते हैं, पानी में जैसे बुलबुले उपस्टे, वैसे विश्व उपस्टे है और उनका संवार होता है, मिट जाते हैं. वो जहां है, जैसा है, वैसा रहता है. इसका मतलब होता है कि आपके जीने मरने का कोई अर्था नहीं, मेरे लिए. मेरे लिए क्योंकि मैं फिल करता हूं मेरे अ मरने का तो मुझे ख्याल रहता है, मेरे अपनों की जीने मरने का भी मुझे ख्याल रहता है, उसका सुख़दुक का मैं बोगता हूं. तो इसलिए केवल सत्य नहीं, सत्य के साथ दूसरा है करुणा, याने सम्वे जाना. क्योंकि जो सत्य है, उस सत्य तक पहुचने के यह आधार क्या है? पस्टिम कहती है, वो संघर्ज है, जो बल्वान होगा, वो जिएगा, उसकी जया पर बाकी सब रहेंगे, अत्वा नहीं रहेंगे. लेकिन ऐसा देखेंगे तो फिर दुनिया में साधन बहुत कम है. गांडी जी कहते थे, इंटार वर्ल्ड गेनाट साथिस्पाई एनीवन्स ग्रीड और मनुष्य के सभा में लोब भी एक तत्वा है. तो इसलिए सईयम, सदाचार, समवेदना, करुना ये सारी बाते हैं. नहीं तो सत्य को स्विकार करके उसको हम प्राप्त भी नहीं कर सकते हैं. और इसलिए दूसरा पहर है करुना. और ये करुना मन में तब आती है और प्रभावी होती है जब पवित्रता है उद्देशों की. सेवा क्यों करना वो सर्जन थे, टिकेट मांग रहे हैं, टिकेट के लिए सेवा चाहिए थी. वैसे तो हर पास साल बाद बहुत सारे सेवा करने वाले निकलते हैं और पास साल के बाद यानि वो तीन-चार मोनों के बाद नष्ट होते हैं, फिर से आते हैं, उखते हैं फिर से पास साल के बाद ये तो हम खेल देखती है, वो सेवा नही है, वो मजबूरी में भी सेवा नही होती है, कोई हमारी मजबूरी है दुनिय तो एक दूसरे को ऐसा भी नहीं है, उसको भी सेवा नहीं कहते, मजबूरी में जो होती है, बचा एक बच्चे को अतालाब में लोग तैर रहे थे, बच्चा गिर गया, लोग चिल लाए, दोड़ा एक जवान, कुदा उसने उस बच्चे को पकड़ा ले आया, लोगो ने किसने मारा उसको मैं ढूंड रहा हूं, अब धक्का मारा वह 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 गिर गया, वह बच्चा वह था, उसने गलाब पकड़ लिया, तो मरना आय तो उसके साथ, जीना आय तो उसके साथ, तो यह मजबूरी में अच्छा काम करने यह भी सेवा नहीं है, सेवा स्वार्थ के हो एक सहज अभी वेक्ती है, मैं सेवा क्यों करता हूं, क्योंकि मुझे रह नहीं जाता हूं, एक सज्जन मिले मुझे, कि मेरे पास बहुत पैसे हो गए, तो मुझे कुछ सेवा करने ही है, तो आप लोग बहुत सेवा करते हो, तो हमको बता यह कैसे कैसे की जाती है, मैंने ब आपने पास साधन है, समाज अपने साथ रहेगा, वो दौड के काम करने लगता है, अपना समाज ऐसा है कि प्रामानिकता से कोई काम कर रहा है, तो उसको कोई कमी नहीं होने ज़ता है, अपना समझ ऐसा है, अब आप तो पहले आपके पास पैसे है, तो बजटिंग से प्रारंब करेंगे, वो हमारे यह नहीं चलता है, इसका कोई बजट नहीं है, जितना आवश्चक है उतना करना, अपने पास जो है वो सब दे देना, ऐ तो जो दीपों का वरनित अरदर की दीप होते हैं, लेकिन एक दीप सरवत्तम माना गया है, वो रतन दीप है, उसका अपना प्रकाश होता है, और इसलिए अपेक्षंते नचसनेहं उस दीप को किसी का सनेह नहीं चाहिए, या सनेह यानि टेल भी होता है, तो उस दीप में की जुरूरत नहीं है, ना पात्रम, स्टेटस नहीं चाहिए उसको, कहीं भी रखो प्रकाश देगा, अब उसको उचे ही रखना पड़ेगा, हवा ना लगे ऐसी जगे रखना पड़े, कुछ उसकी कोई अपेक्षा नहीं, अपेक्षंटे न चसनेहम न पात्रम न दशानतरम बीज बीच में उत्सा कम होता है, जरब बाती सर्शाओ भाईया, बड़ी करो, यह उसको नहीं करना पड़ता, अगे कहा गया है, सदा लोक हिते युपता रत्न दीपाह इव उत्तमा, उत्तम पुरुष कैसे होते हैं, इस रत्न दीप के समान, स्नेह पात्र याने स्टेटस या कोई प्रेरणा देने माला, मेरे प्रेरणा से शुरूआ ऐसा कह रहे है, बेकर की बात है, प्रेरणा उनके रुदे के अंदर की है, उनके पिताजी के उधारन की है, तो उनको कोई आवश्यक्ता नहीं होती, वो जलते रहते हैं, प्रकाह देना उनका स्वाब है, पेट ऐसी जीवन अपने सामने है, और गौर करने की बात है, कि यद्यपी उनको सम्मानित करने का कार्यक्रम है, ये कार्यक्रम उनके लिए नहीं है, क्योंकि उन्होंने मांगा ही नहीं था कुछ, उनको तो अपना नाम महा है, इसका भी पता नहीं था, उन तो करते हैं, करते रहते मैं तो बहुत सारी लोगों को जानता हूँ उनको पता नहीं था कि हम सब लोग उनके लिए खड़े हो जाएंगे यहां उनका सम्मान होगा उनके काम शुरू किया तब भी अगर कॉम्पुटर में डाटा फीड करते कि इनके पास क्या-क्या है काम करने के लिए तो कॉम्पुटर कहता कि यह काम चलेगा ही नहीं लेकिन वो चल पड़ा और आगे बढ़ा आज उनके अपने क्षेत्र में उस काम की एक कदर है उनको नहीं चाहिए रतनदीप है तो प्रकाश मिलेगा ही मिलेगा लोग कहेंगी कि चमकरा है रतनदीप चमकरे के लिए नहीं बैठा है उसका स्वबाव है बहिया ऐसे यह सारे लोग है तो यह कारिकम उनके लिए छुड़ी है उनको हमारे सामने लाया जा रहा है क्योंकि हमारा जीवन ऐसा बने सेवा सेवा बड़ी या छोटी सेवा अंतकरण पुर्वक आत्मियता पुर्वक सम्वेदना के कारण अहंकार को भी भूलके नारायन मेरे सामने या भगवान मेरे सामने आप जिसको भी मानते है सरवोच्च वो मेरे सामने उस रूप में प्रगठ होकर मेरे अंतकरण को पवित्र करने का आउसर मुझे दे रहा है, ऐसा मानकर जो की जाती है, वो छोटी हो या बड़ी हो, उसका मुल्य समान है, और इसलिए, ये सब लोग आमारे सामने आते हैं, आज समारम्म में आ रहे हैं, इसलिए हमको थोड़ा उनके बारे में, वो बड़े हैं, अगर ऐसा लगेगा, आज वास्तों में बड़पन तो है, परन्तु ऐसे मिल जाते हैं, तो हम उनको बड़ा आद्मी नहीं मानते हैं, हम मानते हैं, सामान्य लोग है, सिवा कर रहे हैं, सामान्य लोग भी सिवा कर सकते हैं, हम लोग, हमारे घर में अपना जीवन चलाने के लिए सहायक होने वाले कितने लोग है अपने आसपास हम विचार करें हमारे घर में कोई बरतन माझने वाली महिला आती है क्या उसके बच्चों की पढ़ाई ठीक हो रही किने हमारा जाने क्या उसके घर में व्यसन मुक्ति हो गई, ऐसा हम कर सकते हैं क्या हम जिस हेर कटिंग सलून में, शहरों में होते हैं, कजबों में और कम होते हैं और गाव दियात में तो नाउ घर पर आता है, ऐसी थिति आज भी कही कही है लेकिन यह हमारा ही जीवन चलाते हैं तो उनका सब कुछ ठीक हो रहा है क्या बिल्कुल सेवा के लिए एक शेत्र आपको ढूनना नहीं पड़ेगा, अपने चारों और हम अपने शक्ति लगा कर ठीक कर सकते हैं, ऐसी बहुत से बाते हैं अभाव को दूर करना, दुख्ष को दूर करना, उन्नती के पत पर ले जाना, सामाजिक महत्वके या विक्तिकत महत्वके स्वच्छता से लेकर परिया अवरंड तक जो विशय है, उसमें लोगों की जागृती करना है उससे अच्छा मनुश्चों उसको बनाना भोतिक अध्यात्मिक दोनों रूपों में है, यह सेवा है, और विशेशकर जिसकी सेवा करते हैं, वो सेवा देने वाला होना चाहिए, वो सेवा असली सेवा है एक कावद भी थी ऐसी, कि आप भूखे को एक मचली देते हो, उसके बज़ाए उसको मचली पकड़ना सिखाओ, तो सदा के लिए इलाज हो जाएगा, ऐसे इस सेवा के द्वारा देने वाला देने वाला रहनी जाता, वो लेते लेते देने वाला बन जाता है, कवी था, मराठी में कवी था है कुछ मागरच, कि देने वाला देता जाए, मैं हिंदी बता रहा हूं उसका, देने वाला देता जाए, लेने वाला लेता जाए, लेते लेते, लेने वाला देने वाले के हाथ ले जाए, कि देते रहना चाहिए, तो वो भी देने वाला बनेगा, ऐसा भी इन प्रकल्पों के सेवितों में से हमने सुना हुआ है, ऐसी सेवा हम कर सकते हैं, हम सब लोग कर सकते हैं, संस्था बना के कर सकते हैं, जो संस्था हैं कर रही हैं, उनके साथ लग सकते हैं, हम अपने परिवा कि अगर इस भावना से की जाए तो वो सेवा सब को लबती है करने वाले को जिसकी करते है उसको और पूरे समाज को क्योंकि आखिर समाज क्या है समाज भीड तो है नहीं अपने पुरान शब्द था जनवपद अजकल हम जिले को जनवपद कहते हैं वो नहीं राष्ट्र नेशन के अंग साथ अंग होते हैं उसमें मुख्या अंग है जनपदवती भूमी यानि एक भूमी जिस पर एक जो समुह रहता है मनुष्यों का वो किवल समुह नहीं है वो समाज है समाज है समाज है यानि क्या है उसके सामने एक निश्चित उद्देश्य है और वो परसपर आत्मी यता से बंदा है सम्वेदना से बंदा है सबकी चिंता करके उस समों के सब लोग चलते हैं केवल अपनी अपनी नहीं जेखते हैं everyone for himself they will take the hindermost ऐसी भीड होती है लेकिन समाज होता है कि कहीं कुछ गडबडवी तो दोड़ पड़ता है जैसे जीवन तशरीर होता है तो जीवन्त शरीर में कहीं एक जगा काटा चुब गया तो तुरंत आखे उदर जाती है हाथ आगे जाते उस काटे को निकालने के लिए बुद्धी विचार करती इस पर कोई दवाई लगाना चाहिए किया सारा शरीर वहां की सेवा में जुब जाता है और डाइनॉसर नाम के प्राणी आपने सुने तो कैसे खतम हुए होंगे कैसे खतम हुए अने कारण बताते उसमें एक कारण यह भी बताते कि उसका शरीर इतना प्रचंड था कि एक जग काटा चुभा तो उसकी सम्यदना उसके मगट छोटा था उस दिमाग तक उसकी सम्यदना जाना वहां से कृती का आज़ेश जाना और फिर कृती होना इसमें बहुत समय लगता था इतने समय में तो और नोचने वाला नोच के ले जाए माउस का टुकड़ा और इसलिए उनका पतन बहुत जल्दी हुआ अब हम 130 करोड़ वाले हैं 3000 किलोमेटर लंबी चोड़ी भूमी है प्रचंड देश है अपना और इस प्रचंड देश में विविधता भी है लेकिन इतना प्रचंड शरीर होकर भी यूनानमिस्र रोमा सब मिट गए जहां से कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी यह आज तक कैसे हुआ है आज तक ऐसे ही हुआ है हमारे सामने एक सब भारतवासियों के सामने एक आदर्श है पूरे विश्व को सोस्कृत करना है पूरे विश्व को मनुष्य जीवन कैसे जिया जाता है अपने जीवन से सिखाना है किसी को जीतना नहीं है किसी को बदलना नहीं है उसको समृद्ध करना जैसा है उससे अधिक अच्छा बनाना है यही सेवा है और पूरे भारत वर्ष के लोग प्राचीन समय से पूरे भारत को अपना मान कर चलते हैं, भूमी को भी और लोगों को भी पूरे भारत का वरणन रामायन में है, पूरे भारत का वरणन महाभारत में है, कालिदास तक कवियों ने भारत प्रशस्ति गाई है, और यहाँ वेदों से लेकर जो अखंड परमपरा चलती है, सारे भारत को अपना मानने की देखने की, वो अभी तक जारी है। यह जो सम्वेदना है इस भूमी के प्रति अपनी सम्वेदना है और इस भूमी के पुत्रों के प्रति अपनी सम्वेदना है क्योंकि इस भूमी को हम मात्रु भूमी मानते हैं उसकी प्रत्यक संता हमारी अपनी सहोधर भाईया बहन है सगे भाई भाएन हैं हम सब लोग इस सम्वेदना से अगर हम काम करेंगे तो क्या मजाल है इस देश का विकास नहीं होगा 75 साल बहुत लग गए ऐसा होता है लेकिन ऐसे जाग गए न तो 15-20 साल में ठीक हो जाएगा इतनी ताकत है अपनी उस ताकत को जोडने वाली ये सम्वेदना जगाने वाले ये सारे उधारण अपने सामने हैं ये कारिक्रम उनके लिए नहीं है ये कारिक्रम हम सब के लिए है हम जागे अपने जीवन को सेवा में लगा दे अपने देश को परमवयभो संपन्न और विश्वगुरु बनाए ताकि संपूर्ण मानवता इस प्रकार एक आत्मियता के सेवा भाव से आपलावित होकर सुख शान्ति में सुन्दर जीवन जीते हुए कोई व्यक्ति दुखी न हो कोई व्यक्ति अभावग्रस्त न हो किसी के मन में किसी चीज का मलाल न हो जिसको जो चाहिए वो सब मिले और सब मिलके इस अपने विश्व को अधिक सुन्दर सुसजित परयावरण शुद्ध को लाते हुए करे ऐसे जीए ऐसी दुनिया बनाने वाला भारत खड़ा हम कर सकते है अगर हम अपने अपने दाइरे में जो चोटा है बड़ा है जैसा है उस दाइरे में इन उदारनों का प्रत्यक्ष अनुकरन करते है मुझे लगता है कि इस प्रकार का कारिकम इसलिए किया जाता है कि हमारे लिए उसमें एक बोध है उस बोध को गरहन करे उसका चिंतन करे और चिंतन को कृती में बदले इतना एक अनुरोध आपके सामने करता हूँ और धन्यवाद करता हूँ मेरी चार शब्द समाप्त करता है